भारत विविदता का दर्पन एकता की मूरत और लोक तंत्र की जननी यहां गणतांत्रिक विवस्थाओं के उदाहरण है वेदों में वैशाली की गण परिशत के उत्कोचों में आचारे चानक्य के अर्थशास्त्र में उत्तरा मेरूर के शिला लेखों में वर्णित चोल सामराज्जी की पंचायत विवस्था में उनकी गणम और वार्यम विवस्था में भगवान बसविश्वर की अनुभव मंटपम की धारणा में गण, सभा, गणपती, समिती लोकपाल जैसे शब्द भारत में हजारों साल से अस्तित्व रखते हैं स्वरूप बदलता रहा संसकार नहीं बदलते समय के साथ भारत बना विश्व का सबसे विशाल लोकतंत्र जिसका साक्षी बना हमारा संसद्भवन करीब एक शताब्दी पहले 1927 में ओपनिवेशिक हितों के लिए ये काउंसल हाउस बना देश आजाद हुआ ये भारत की संसद्भवनी यहीं पर हमारा संविधान रचा गया आज यहीं से लोकसभा के 545 और राज्यसभा के 245 सदस से भारत के नागरिकों का प्रतनिधित्व करते हैं विशार विमर्ष की तंदुरुस्त प्रक्रिया से देश को दिशा दिखाती है ये गोल आकार संसद्द इतिहास की कई अभूत पूर्व उपलब्धियों का साक्षी संसद्भवन समय के साथ यहां परियाप्थ जगह और सुविधाओं का अभाव होने लगा था आधुनिक तक्नीक का क्रियानवयन चुनोती पूर्ण हो रहा था ऐसे में विगत कई दशकों से कई सरकारों ने नए भवन की आवशक्ता को महसूस किया पर इसे साकार करने का साहस किया गया माननिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रित्व में और 10 दिसंबर 2020 को संसत के नव निर्मित भवन की आधारशिला रखी गई ठाई वर्ष से भी कम समय में 65,000 वर्ग मीटर में पहले इस भवन का लगभग 60,000 श्रमवीरों द्वारा 23 लाख मानव दिवस से भी अधिक स्रिजित रोजगार से निर्मार कार्य पूरा किया गया जो अपने आप में कीर्तिमान है भारतियों द्वारा भारतियता के विचार से ओतपोत भारत के संसद भवन के निर्मार का शुवारम हमारी लोकतांत्रिक परंपराओं के सबसे एहम पड़ाओं में से एक है नए भारत के हर नागरिक की आकांग्शाओं और उज्ज्वल भविष्य को समर्पित संसद के नए भवन का निर्मार मौजूदा संसद भवन के प्रांगण में ही किया गया है आने वाले समय में संसद के नए और मौजूदा भवन एक दूसरे के पूरक होंगे इस भवन में प्रवेश के छेह द्वार है जो भारतिय सभ्यता के अनुसार प्रकृती को अपनी कृतग्यता अव्यक्त करते हैं मकर और हंस यानी जल को नमन शारदुल और गर्व यानी नभ को नमसकार अश्व और गज यानी थल को प्रणाव संसत के नए भवन का नया विराट लोगसभा कक्ष जो राश्ट्रिय पक्षी मोर से प्लेरित है इसका आकार मौजूदा लोगसभा से लगभग दो गुना बड़ा है नया राज्यसभा कक्ष राश्ट्रिय पुष्ट कमल से प्रेरित है जिसका आकार भी मौजूदा राज्यसभा कक्ष से लगभग देर गुना बड़ा है ये भवन देश की जनता को समर्बित है इसलिए लोगसभा और राज्यसभा में जनता के स्वागत के लिए विशाल दर्शक बीरगा का निर्मान किया गया है अत्याधुनिक डिजिटल उकर्व दोनों सदनों की सुविधाओं को नया आयाम देते है यहां सदन की कार्यवाही को विभिन भाशाओं में सुना और पढ़ा जा सकता है सदस्यम के लिए बायोमेट्रिक की सुविधा है वोटिंग के परिणाम और सदन की कार्यवाही के प्रसारण के लिए विशाल मल्टी मीडिया डिस्प्लेइ आटोमाटिक कैमरा कंट्रोल और कमान सेंटर का भी निर्मान किया गया है यह नया स्मार्ट भवन पूरी तरह से पेपरलेस है इस भवन के एक भाग में लोकसभा है दूसरे में राज्यसभा और इस भवन का केंद्र समर्पित है हर भारतिय को जिनके लिए सेंट्रल फॉयर में बना है सम्विधान कक्ष जहां वे भारत में लोक तंत्र के अतीद से वर्तमान की यात्रा का अनुभव कर सकते है यहीं भारत के सम्विधान की डिजिटल प्रतिरूपी भी रखी गई है इसी सेंट्रल फॉयर में उपर की त्रिकोणिय छट से सूरी की किर्णे ब्रह्मान्द का भ्रमन करते हुए पेंडियूलम क्लोक पर गिरती है ये किर्णे बर्गत के पेड को नहलाती है और सदस्यों के लिए निर्मित कक्ष, पुस्तकाले, भोजन कक्ष में फैल जाती है आत्म निर्भर भारत के प्रतीक इस भवन के निर्मान में भारत के हर भागने अपनी भागिदारी निभाई है कहीं महराश्ट्र की सागौन की लकड़ी सजी है उनी से दोनों सदन में अशुक चक्र भी बना है कहीं राजस्थान का शांदार स्टोनबर्ग कहीं उत्तरप्रदेश की कालीन बिची है कहीं त्रिपुरा की बैंबू वुट फ्लोरिंग वहीं सफेद मार्बल गुजरात से आया है एक भारत श्रेष्ट भारत की भावना से प्रेरित सभी वर्गों प्रांतों ने मिलकर बनाया है ये भवन ये भवन एको फ्रेंडली होने के साथ साथ हुकम्प रोधक भी है सत्रा सौ से अधिक दर्वाजे खिडकिया है साथे तीन किलोमीटर लंबे बिल्दिंग कॉरिडोर्स है ये भवन विकास और विरासत का अद्भुत संगम है एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्मार्ट फीचर्ज और स्मार्ट एक्सेस की विवस्था है वही भारत की प्राचीन कलाओं का अध्भुत एक ही करण भी है तो नया भवन आत्मनिर्भर भारत के निर्मान का गवा बनेगा पुराने संसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ तो नये भवन में 21 सदी के भारत की आकांचाये पूरी की जाएगी नये भारत के आत्मविश्वास को बढ़ाता विकसित भारत के संकल्प को गती देता ये है हम भारतियों का संसत भवन झाल झाल झाल